स्टार्ट यूनेस्को ने एक बार फिर भारत में शिक्षा की इस्तती और शिक्षकों की कमी को लेकर चिंता जताई है स्टॉप यह कमी इतने वर्षों से चल रही है कि जब जब ऐसे सर्वेक्षन या विशलेशन देश के समक्ष आते हैं तो उसमें कोई नई बात नहीं लगती स्टॉप किसी भी विवस्था की गतिशीलता जब शिथिल हो जाती है कौमा तब उसकी बड़ी से बड़ी कमी और कमजोरी का भी सामानी करण हो जाता है और उसे अलभ्य लक्ष के रूप में अलिकित ढंग से स्विकार कर लिया जाता है स्टॉप शिक्षा संविदान की संवर्ती सूची में है स्टॉप विस्कुलों और राज्य के विश्व विद्यालेयों वर महा विद्यालेयों में शिक्षकों की नियुक्ती का उत्तरदायत्व राज्य सरकारों का है स्टॉप केंदर सरकार या उसके दौरा इस्थापित केंदरिय नियामक संस्ताएं केवल अवश्यक दिशा निर्देश दे सकती है कौमा पर उन पर अमल करना संगिय व्यवस्ता में राज्य का अधिकार है कौमा केंदर इसमें हस्तेशेप नहीं कर सकता स्टॉप पैरा सतंतरता के बाद देश में शिक्षा का जितना प्रचार प्रसार हुआ है उसे कटन फरिस्थितियों में राप्त की गई बड़ी उपलब्दी माना जाना चाहिए आज ऐसा कोई वर्ग नहीं है जो अपने बच्चों को अच्छे स्कूल में न पढ़ाना चाहता हो लेकिन दुर्भाग्य से व्यवस्ता उसका साथ देने में कमजोर पढ़ गई है व्यवस्ता की संवेदन ही निता का सबसे बड़ा दुश्परिणाम सरकारी इसकुलों की घटती साख है यह देश की बौधिक संपदा की व्रद्धी में बड़ा रोड़ा है 21 सदी में कोई भी सभ्य और सतर्ग देश अपने 50 प्रतीशत से अधिक बच्चों को व्यक्तित्व विकास के अवसरों से वंचित रख कर प्रगती नहीं कर सकता है जिन इसकुलों में छात्र शिक्षक अनुपात उचित नहीं होगा वहां से बच्चे केवल प्रमाण पत्र ही प्राप्त करते हैं और आवश्यक ग्यान कौमा कौशल तथा व्यक्तित्व विकास से वंचित रह जाते हैं एक लाग इसकुलों में केवल एक शिक्षक और ग्यारहे लाग शिक्षकों के पदों रिक्त होना देश में ही नहीं कौमा अंतराश्ट्रिय इस्तर पर भी शर्मनाग माना जाना चाहिए स्टॉप भारत आज इतना संसादन विहीन देश तो नहीं है कि वह बच्चों के लिए शिक्षा की समुचित विवस्ता न कर सके स्टॉप पैरा शिक्षकों की कमी की समस्या की जड़े काफी गहरी है स्टॉप इसके लिए कौन और कितना जिम्मेवार है कौमा यह कोई छिपा तथ्य नहीं है स्टॉप इलहाबाद उच्चिन आहले ने 19 अगस्त कौमा 2015 को एक आदेश में कहा था कि उत्तर प्रदेश के मुख्य सचिव अगले छे महीने में योजिना तयार करें कि कैसे सरकारी खजाने से वेतन लेने वाले हर व्यक्ती के बच्चे केवल सरकारी इसकुलों में पढ़ेंगे सबी जानते थे कि ऐसा होगा नहीं कौमा क्योंकि एक जुट होकर संब्रांत और सरकारी वेवस्ता इसी होने नहीं देगी स्टॉप और ऐसा ही हुआ स्टॉप यही वर्ग सरकारी इसकुलों की मौजूदा इस्तती कौमा साक की कमी और सामान्य जन के अविश्वास के लिए पूरी तरह उत्तरदाई है स्टॉप जब संब्रांत वर्ग के बच्चों के लिए निजी इसकुल उपलब्द हैं और वह पढ़ाने के लिए शिक्षा बत्तों के प्रावधान उपलब्द हैं कॉमा तो फिर यह वर्ग सरकारी इसकुलों की फिक्र क्यों करेगा स्टॉप पैरा नई शिक्षा नीती 2020 के क्रियानवेन के समय इस सच्चाई को स्विकार करना सभी के और देश के हित में होगा शिक्षा नीती विश्वास दिलाती है कि हर बच्चे को ऐसे सिसकूल में शिक्षा मिलेगी जहां बुनियादी सुविदाएं होंगी कॉमा उचित चात्र शिक्षक अनुपात में पूर्ण कालिक कॉमा नियमित और प्रशिक्षित शिक्षक होंगे स्टॉप बस तो इस्तत नामों से अन्शिकालिका अनियमित शिक्षक थोड़े से मानदेय पर नियुक्त करने का चलन बना लिया है स्टॉप इससे नियमित शिक्षकों के सेवा निव्रत होने के साथ नियमित पद खाली होते गए स्टॉप नौकरशाही को यह व्यवस्ता भहुत रास आई स्टॉप जब कोई देश शिक्षा जैसे महत्वपूर्ण और संवेदंशील विशय पर फैसले केवल नौकरशाहों पर छोड़ देता है तब ऐसी घातक परिस्थितियां पैदा होती है स्टॉप देश में धीरे धीरे शैक्षिक और अकादमिक नित्रत्व के स्थान पर सिविल सेवा के अधिकारी स्कूल बोर्ड कॉमा पाट्य पुस्तक बोर्डों कॉमा राश्ट्रिय शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षन परिशद एन सी ई आर्टी जैसी संस्ताओं म शिष्पदों पर शुशोबित होने लगे स्टॉप यह क्यों होता गया कॉमा इसे जानना बहुत जरूरी है स्टॉप क्या भारत की सिविल सेवा यह जम्मेदारी स्विकार करेगी कि आज जो विसंगतियां शिक्षकों की नियुक्तियों को लेकर उत्पन हुई हैं कॉमा उसकी जिम्मेवारी केवल उसकी और उसकी ही है स्टॉप पैरा शिक्षकों की नियुक्ति कॉमा पद इस्थापना और रशिक्षन को लेकर अनेक समस्याएं समय समय पर ध्यान आकरशित करती रही हैं स्टॉप सन 1986 में बनी राश्ट्रिय शिक्षा नीती को लागू करते वक्त यह तै हुआ था कि देश में कोई भी ऐसा स्कूल नहीं होगा जिसमें कम से कम दो शिक्षक नहों स्टॉप ओपरेशन ब्लेक बोर्ड नाम की परियोजिना के अंतरगत केंदर सरकार ने सभी राज्ज सरकारों से आकडे मांगे और उसके आधार पर लगबग साड़े पांच लाग प्रात्मिक विद्धालेयों को भवन निर्मान कॉमा शिक्षा समगरी आदी के साथ एक लाग चौन मगर सारे काम तो राज्य सरकार को ही करने थे कौमा जिन में शिक्षकों की नियुक्ती कौमा विद्धालेयों में कमरे बनवाना कौमा शिक्षन सामगरी की खरीद जैसे काम शामिल थे पर कुछ वर्ष बात अधिकांश राज्यों को जाच समीतियां बनाने को मजबूर होना पड़ा और सारी परियोजनाएं लक्षों से दूर होती चली गई उदाहरन के तौर पर मद्यपदेश के टीकमगड ब्लॉक में शिक्षकों के एक प्रशिक्षन कारिकरम में चर्चा के दौरान जब यह जानने की कोशिश की गई की सेकंड टीचर की नियुक्ती से ग्रामिड इसकुलों में कितना सकरात्मक प्रभाव पड़ा कौमा तो पता चला की ऐसे शिक्षकों को शहरों में ही नियुक्त कर दिया स्टॉप यानी कागजों में 208 सकुलों में 2 शिक्षक थे कौमा मगर वास्तों में वे वहां नहीं थे जहां उनकी अवशकता थी स्टॉप उनका वेतन उस स्कूल से मिला दिखाया जाता था जिसमें वे शायद कभी गए ही नहीं थे स्टॉप पैरा आज संचार तकनीक ने परियवेक्षन में अनेक सार्थक सुधार कर दिये हैं अब वह सब संभव हो गया है जो पहले जानना और सुधारना कठिन था जन प्रतिनिदी यदि अपने शेतर में शिक्षा को प्राथमिक्ता दें तो प्रशिक्षित और नियमित शिक्षिकों की उपस्तिती हर स्कूल में निश्चित की जा सकती है स्टॉप हर इस्तर पर शिक्षिकों की कमी से पूरी पीडी प्रभावित होती है कॉमा लेकिन सबसे अधिक गांधी जी द्वारा इंगित अंतिम पंक्ती में खड़े परिवार और उनके बच्चे प्रभावित होते हैं यह ऐसा तथ्य है जो चर्च में आने चाहिए और जिस पर विदान सबाओं और संसद में दलगत राजनिती से उपर उठकर बहस होनी चाहिए यह ऐसी कमी है जो सामाजिक सुधार में देरी लाती है और सामाजिक सद्भाव बढ़ाने के लिए किये जा रहे प्रयासों की गती को कुंद कर देती है इससे समानता के अवसर प्रदान करने के संविदानिक आश्वासन का उलंगन होता है कौमा जो यह इंगित करता है कि हम सुतंतरता सेनानियों और संविदान निर्माताओं को वह सम्मान नहीं दे पा रहे हैं जिसके वे हगदार हैं